नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपके सामने ये पजल का जो क्वेश्चन नंबर 50 से 54 के बीच में जो एक क्वेश्चन है रेजोनेंस के अंदर, मैं आपको उसके बारे में बता रहा हूँ। ये क्वेश्चन में क्या है, आपका सबसे ज़्यादा डाउट्स आ रहे हैं, इसको हम डिस्कस करते हैं। चलो देखो, यहाँ पे क्वेश्चन आपके सामने है, क्या है question? A team of five is to be selected from among five boys and four girls, ठीक है। Some criteria for selections are A and S have to be together, A और एस हमेशा साथ रहेंगे, P R के साथ नहीं रहेगा, D and Q can not be together, D और Q भी साथ में नहीं रहेंगे, C and E have to be together, C और E साथ रहेंगे और R can not be put with B, और R B के साथ नहीं रहेगा। सिंपल सी ये आंसर दिया। देखो भाई, इस टाइप के कभी भी क्वेश्चन आता है आपको हमेशा ऑप्शन से करने पड़ेंगे। जैसे फॉर एग्जाम्पल के तौर पे आपकी क्या है, if two of the members have to be boys the team will consist of, ठीक है, ऑप्शन दे लेते हैं। सबसे पहले देखो, जो B है वो R के साथ सिलेक्ट नहीं होगा, ठीक है, तो आपका ये वाला आंसर तो बिल्कुल ही गलत हो गया, ठीक है। और जो D है वो Q के साथ सिलेक्ट नहीं होगा, जो D है वो Q के साथ सिलेक्ट नहीं होगा, तो A और D ये वाला ऑप्शन तो बिल्कुल ही गलत हो गया। भाई ये ऑप्शन देखो रेजोनेंस के अंदर अगर आप देखोगे तो अलग अलग है, तो इस चीज का ध्यान रख लेना, आप आंसर पे ध्यान रखना। D जो है वो Q के साथ नहीं होगा तो ये ऑप्शन गलत, जो B है वो R के साथ सिलेक्ट नहीं होगा तो ये भी गलत हो गया। सिंपल सिंपल बात है, ठीक है, ये मैंने लिखा हुआ है यहाँ पे। अब आगे C E S P Q, ये पॉसिबल नहीं है। ये पॉसिबल क्यों नहीं है? क्योंकि जो S है वो A के साथ सिलेक्टेड है, यहाँ पे A के साथ होगा, तो आंसर क्या होगा, A B S P Q। जो S है वो A के साथ होगा, कंडीशन आपको दी हुई है, कंडीशन आपके सामने है, यहाँ देखिए क्या, जो S है वो A के साथ है, A and S have to be together, ठीक है, and C and E have to be together, ठीक है, इसी कारण से तो आपका आंसर क्या हो जाएगा इस यहाँ पे A B S P Q, ठीक है। नेक्स्ट ऐसे ही देख लेते हैं, if R be one of the members the other members of the team are, अगर आर एक मेंबर है तो अदर मेंबर्स में कौन से हो सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ देखिए इसके अंदर सबसे पहले आपको दे रखा है P S A D, ठीक है, क्योंकि जो P है can not be selected, R के साथ सिलेक्ट नहीं हो सकता, इस कारण से पहला ऑप्शन बिल्कुल गलत हो गया, ठीक है। उसके बाद में Q S A D option है, Q S A D, ठीक है, D and Q दोनों एक साथ नहीं हो सकते, D और Q साथ में नहीं हो सकते, इस कारण से ये भी गलत हो गया, ठीक है। उसके बाद में S and A have to be together, S और A दोनों एक साथ आने चाहिए, जबकि इसके अंदर है Q S C E, ठीक है, इस कारण से ये भी गलत हो गया। तो आंसर क्या आ जाएगा, S A C E. Option से ही आपको करने इन क्वेश्चंस को, मैं आपको बार बार बता रहा हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन इसके अंदर क्या है, if Two of the members are girls and D is one of the members, the member of the team other than D are. देखो भाई यहाँ पे इसको थोड़ा सा वो नीचे कर लेते हैं अपने। क्वेश्चंस ने क्या कह दिया कि two members of the girls, if the two of the members are girls, D is one of the member, और उसके अंदर एक डी मेंबर है, मतलब डी कौन है, boys है। The member of the team other than D are, तो डी से अलग और कौन कौन से मेंबर होंगे। तो यहाँ देखिए, अब आपको ये पता है कि डी के साथ Q तो आ ही नहीं सकता, डी के साथ Q तो आ ही नहीं सकता, तो ये Q और Q ये तो सिंपल सिंपल गलत हो गए, ठीक है। उसके बाद में फिर बचा C और D, ठीक है। अब यहाँ देखिए P S C E, ठीक है, S के साथ A आएगा, S के साथ A आएगा, तो यहाँ पे ये भी गलत हो गया C, तो आंसर क्या बचा P S A B, तो आंसर आपका क्या आ जाएगा P S A B, ठीक है। नेक्स्ट क्या है भाई, if A and C are members the other member of the team can not be, अगर ए और सी एक मेंबर है तो अदर मेंबर कौन से हो सकते हैं? देखो S and E have also be selected, क्योंकि ए के साथ कौन आता है उसमें लिखा हुआ है ए के साथ एस आएगा, सी के साथ ई आएगा, तो अदर मेंबर कौन कौन से हो गए, एस और ई, सिंपल सी बात है। तो आपका आंसर सीधा सीधा क्या आ जाएगा, <clears throat> इसका आंसर सीधा सीधा आपका आ जाएगा। क्वेश्चन ने क्या दिया, can not be है, can not be, तो एस और ई नहीं होना चाहिए, एस और ई यहाँ पे भी है, एस और यहाँ पे भी, एस और यहाँ पे भी है, बचा कौन सा, सी ऑप्शन, तो आंसर सी, ठीक है। नेक्स्ट क्या है भाई, if including P at least three members are girls, the member of the team other than P are, तो अदर देन P और कौन कौन से मेंबर हो गए, तो सिंपल सी बात है P and R can not be together, ठीक है, so R S A D is wrong, S and A are to be together, so Q S B D and Q S C E are corrected, ठीक है। तो यही आपके आंसर्स होंगे। इन क्वेश्चंस के अंदर सबसे ज्यादा क्या है, एस और ए दोनों साथ में है तो Q S B D भी गलत हो गया, Q S C B E भी गलत हो गया और R S A D भी गलत हो गया, जो बचा वही आपका आंसर, सिंपल। तो आपको होप सो समझ आ गया होगा, फिर भी अगर समझ नहीं आता तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, ठीक है। Thank you.